नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं PF पासबुक ओपन करने के टाइम में अगर आपके साथ ऐसे सेम प्रॉब्लम होता है, जैसे कि आपको यहाँ पर साइड में दिखाई दे रहा है, अगर आपके साथ ऐसे सेम प्रॉब्लम होता है, आपने पीएफ पासबुक यहाँ पर आप ओपन नहीं कर सकते हो, उसके साथ साथ यहाँ पर आप क्लेम स्टेटस भी चेक नहीं कर सकते हो। अगर आपके साथ ऐसे सेम प्रॉब्लम है, आपको यहाँ पर क्या करना है, मैंने इस वाले वीडियो में आपको यहाँ पर डिटेल्स में बताने वाला हूँ। अगर आप एक epf मेंबर हो तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते हैं तो अभी आपको यहाँ पर डिटेल्स में पता चलेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
अगर आप भी चेक करने चाहते हो आपको यहाँ पर एक बार चेक कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर जो न्यू अपडेट आया आपको ये जानना बहुत जरूरी है। अगर आप भी एक epf मेंबर हो तो वीडियो को थोड़ा सा देख लीजिएगा, आपको यहाँ पर डिटेल से पता चल जाएगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, epf के साइड में आना है। अगर आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आने चाहते हो, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके डायरेक्ट आप इस पेज पर आ सकते हो। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अपने uan नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपने uan के पासवर्ड फिल करना है। नेक्स्ट ये जो कैप्चर दिखाई दे रहा है, ये वाले कैप्चर को यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर साइन इन दिखाई दे रहा है, साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। साइन इन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास यहाँ पर इसी तरीके से एरर आ चुका है। अगर आपके साथ भी ऐसे सेम प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, पहले आपको यहाँ पर समझना बहुत जरूरी है। यहाँ पर बोला क्या जा रहा है, जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है your passbook is expire to change your password please visit member portal. तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, आपको यहाँ पर पासवर्ड चेंज करना है। मतलब पुराने जो भी आपके पास पासवर्ड था वो आपको यहाँ पर चेंज करने पड़ेगा, जो कि यहाँ पर बताया जा रहा है। तो आपको क्या करना है, दूसरा टैब पहले ओपन कर लेना है। दूसरे टैब में आपको यहाँ पर टाइप करना है epfo, यही आपको टाइप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर सर्च बार में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर एक लिंक दिखाई देगा, एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है online claim member account transfer, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपके पास जो भी uan नंबर है वही uan नंबर आपको फिल करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है पासवर्ड, तो आपके पास जो भी पासवर्ड है वही पासवर्ड आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट जो कैप्चर दिखाई दे रहा है ये वाले कैप्चर को यहाँ पर फिलअप कर देना है। अगर आपको कैप्चर समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, इस एरो के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर न्यू कैप्चर आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, वही न्यू कैप्चर यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर साइन इन दिखाई दे रहा है, साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। साइन इन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके यहाँ पर अकाउंट ओपन नहीं होगा, डायरेक्ट इस वाले पेज पर रिफ्रेश कर देगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपने जो अभी पासवर्ड फिल करके लॉगिन किया था, जो कि ओल्ड पासवर्ड, जो कि पुराने पासवर्ड बोला जाता है, वही पासवर्ड आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है न्यू पासवर्ड, तो आपको क्या करना है, अपने हिसाब से आपको यहाँ पर न्यू पासवर्ड क्रिएट करना है। मतलब पुराने जो पासवर्ड था वो वाले पासवर्ड आपको यहाँ पर फिलअप नहीं करना है, अपने हिसाब से आपको यहाँ पर न्यू पासवर्ड क्रिएट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कॉन्फर्म न्यू पासवर्ड, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपने जो भी पासवर्ड फिलअप किया है सेम पासवर्ड आपको यहाँ पर फिलअप करना है। जैसे कि आपको यहाँ पर साइड में दिखाई दे रहा है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर न्यू पासवर्ड क्रिएट करना है। तो क्या करना है, सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको ये जो छोटा सा चेक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस वाले बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है।
नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है गेट आधार ओटीपी, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आप श्योर हो अपने पासवर्ड चेंज करने के लिए। अगर आप श्योर हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ओके दिखाई दे रहा है, ओके में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर एक दो सेकेंड वेट करना है। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है अपने आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर पे आपके पास यहाँ पर ओटीपी आएगा, तो आपके पास ये होना बहुत जरूरी है। तो आपको क्या करना है, अपने आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर पे जो भी ओटीपी है आपको यहाँ पर ओटीपी फिलअप कर देना है। अब ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है चेंज पासवर्ड, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना ही काम करने के बाद आपके जो भी पुराने पासवर्ड था वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। जो भी आपने न्यू पासवर्ड क्रिएट किया है वो यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है चेंज सक्सेसफुल। तो आपको क्या करना है, अगर आप लॉगिन करने के लिए चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लॉगिन दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर लॉगिन वाले पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर तो आप लॉगिन कर सकते हो, लेकिन फिलहाल यहाँ पर अपने पासबुक को चेक नहीं कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, छह घंटा कम से कम आपको यहाँ पर इंतजार करने पड़ेगा। अगर आप तुरंत यहाँ पर अपने uan पासबुक को ओपन करने के लिए जाते हो, इनवैलिड uan नंबर पासवर्ड दिखाई देगा। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आप यहाँ पर अपने पासवर्ड को चेंज कर चुके हो, यहाँ पर तुरंत अपने पासबुक यहाँ पर ओपन नहीं होगा, क्लेम स्टेटस भी यहाँ पर आप चेक नहीं कर सकते हो। और एक बार मैं बता देता हूँ, कम से कम छह घंटे बाद ही आपको यहाँ पर चेक करना है, तो भी आप अपने PF पासबुक यहाँ पर ओपन कर सकते हो। तो ये था छोटा जानकारी। जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share Comment करना बिल्कुल ना भूले।